Hello students, मैं विकास आपका diameter classes में हार्दिक स्वागत करता हूं। मैं आशा करता हूं कि आप सभी अपने घरों में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे और पीएम की गाइडलाइन को फॉलो कर रहे होंगे। स्टूडेंट्स, आपने भी एड्स में देखा होगा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक ऐप है आरोग्य सेतु, जिसको डाउनलोड करने के लिए गवर्नमेंट आपको रिक्वेस्ट कर रही है। और मैं भी आपसे ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आप अपने और अपने फैमिली मेंबर्स के फोन्स में, मोबाइल्स में इस ऐप को डाउनलोड करें और अपना सेल्फ असेसमेंट ले और गवर्नमेंट को बताएं कि आप हेल्दी है और आपको कोरोना नहीं हुआ है, आप उससे पीड़ित नहीं है। और आपको अगर उससे कोई सिम्टम्स अगर दिखते हैं तो वो भी आप उसमें मेंशन कर सकते हैं। और इस ऐप में एक और फैसिलिटी है कि अगर आपके आसपास भी कोई अगर कोरोना पॉजिटिव पाया जाता है या कोई भी अनहेल्दी पर्सन आपके आसपास रह रहा है तो आपको उसकी वार्निंग मिल जाएगी, आपको वहां पे इंडिकेट हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स, इस ऐप को आप कंपलसरी अपने फोन्स में डाउनलोड कर लें। ओके स्टूडेंट्स, हमने लास्ट क्लास में algebraic identities पढ़ी थी और उनसे रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स पढ़ी थी। हमने a plus B का whole square equal to a square plus two a b plus b square देखा था। एक थी a minus B का whole square equal to a square minus two a b plus b square, a square minus b square equal to a plus b a minus b, x plus a x plus b equal to x square plus a plus b x plus a b. हमने इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी सॉल्व किए थे। और लास्ट आपका आइडेंटिटी एक और है, a plus b plus c का whole square equal to a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a. तो स्टूडेंट्स, आज हम देखते हैं कुछ कुछ क्वेश्चन देखेंगे। आज हम कुछ क्वेश्चन देखेंगे इन आइडेंटिटीज पर बेस्ड है। तो स्टूडेंट, आपका फर्स्ट टाइप का क्वेश्चन है find product using algebraic identities. Find product using algebraic identities. तो इसमें स्टूडेंट्स आपका फर्स्ट टाइप का क्वेश्चन आएगा one hundred four multi one hundred nine, one hundred four multi one hundred nine. इसको आपको मल्टीप्लाई करके निकालने नहीं है, इसको आपको algebraic identities को यूज करके इसको सॉल्व करना है। तो स्टूडेंट्स, इसका सॉल्यूशन देखेंगे। आपको गिवन है one hundred four multi one hundred nine. तो one hundred four one hundred four को आप हंड्रेड प्लस फोर लिख सकते हैं और वन हंड्रेड नाइन को हंड्रेड प्लस नाइन लिख सकते हैं स्टूडेंट्स। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये वाली अब जो फॉर्म जो होगी, आपने एक आइडेंटिटी देखी थी x plus a x plus b, इससे रिलेटेड हमने कुछ क्वेश्चंस भी किए थे। X plus a x plus b equal to कितनी होती है, x square a plus b x plus a b. ये आइडेंटिटी पढ़ी थी हमने, तो ये इस फॉर्म में आ गया। अब इसमें देखिए, अब इसमें आपका x equal to क्या है हंड्रेड, a कितना है फोर और b कितना है nine. ठीक है, तो स्टूडेंट्स अब आप इस आइडेंटिटी में ये वैल्यूज पुट करेंगे तो आपको इसका प्रोडक्ट मिल जाएगा। तो hundred plus four hundred plus nine equal to x square, x आपका क्या है हंड्रेड, तो हंड्रेड का square plus a plus b, a कितना है four, four plus nine x plus a b, तो फोर मल्टी नाइन हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अब आपको हंड्रेड का स्क्वायर लेना है one double zero, then आगे दो जीरो और देंगे, फिर nine plus four, nine plus four कितना हो गया <clears throat> thirteen, तो थर्टीन एक्स, फिर नाइन फोर सा थर्टी सिक्स हो गया, तो कितना हो गया टेन थाउजेंड प्लस मल्टीप्लाई करेंगे thirteen hundred plus thirty six, तो स्टूडेंट्स आपको मिलेगा one one three three six, तो eleven thousand three hundred thirty six क्या होगा one hundred four multi one hundred nine का प्रोडक्ट हो गया। तो इस तरह से आप इस आइडेंटिटी को यूज करके इजीली प्रोडक्ट फाइंड आउट कर सकते हैं। <clears throat> I hope students आपको ये कंसेप्ट समझ में आ गया होगा। तो हम इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन देखते हैं, थोड़ा अलग वे में है, तो अब मैं आपको मैं वो भी क्लियर कर देता हूं ताकि आप अगर ncert के क्वेश्चंस घर पे बैठ के सॉल्व करें तो आपको सारे क्वेश्चंस हो जाए। आपको फाइंड आउट करना है ninety four multi ninety seven का प्रोडक्ट फाइंड आउट करना है। <clears throat> तो देखिए स्टूडेंट्स हम इसका प्रोडक्ट कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो स्टूडेंट्स आपको मैं एक प्रैक्टिस क्वेश्चन देता हूँ, उसको आप घर पे सॉल्व करने की कोशिश करना। देखो स्टूडेंट्स आपको आपको मिला है ninety four multi ninety seven, आपको मैं हिंट दे देता हूँ, ये नाइन्टी फोर है तो नाइन्टी फोर का आप लिख सकते हो हंड्रेड माइनस सिक्स, और नाइन्टी सेवन है तो नाइन्टी सेवन का आप लिख सकते हो हंड्रेड माइनस थ्री। अब आ गया a minus b, a plus b, a minus b, और ए और बी की वैल्यू यहाँ पे दोनों क्या है नेगेटिव है, तो इसको लेके आप इसका प्रोडक्ट इजीली फाइंड आउट कर सकोगे। तो स्टूडेंट्स हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चंस की ओर। तो देखिए अब दूसरी आइडेंटिटीज पे बेस हम क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन से इस टाइप का होगा, using algebraic identities, using algebraic identities factorise. अब आपको क्या करना है, फैक्टराइज करना है स्टूडेंट्स। जैसे कि आपको फर्स्ट दिया है x square plus six x y plus y square, तो स्टूडेंट्स इसको फैक्टराइज कैसे करेंगे हम देखेंगे। पहले तो लिखिए जो गिवन है x square plus six x y plus y square. Okay students, अब देखो ये क्या है एक्स स्क्वायर है, इसको हम एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं स्टूडेंट्स। ओके प्लस आप यहाँ पे छोड़ दीजिए, ये देखो किसके फॉर्म में दिख रहा है, x square plus two a b, two a b plus b square, यहाँ वाई स्क्वायर को भी हम वाई का होल स्क्वायर की फॉर्म में लिख सकते हैं स्टूडेंट्स। ओके वाई का होल स्क्वायर की फॉर्म में।
तो स्टूडेंट्स आपको क्वेश्चन गिवन है x square plus six x y six x y plus nine y square. तो देखेंगे हम स्टूडेंट्स इसको हम फैक्टराइज कैसे करेंगे। सबसे पहले तो एज it is question को डाल दीजिए six x y plus nine y square. Question देखिए, ये जो एक्स स्क्वायर इसको हम एक्स का होल स्क्वायर के फॉर्म में लिख सकते हैं, और ये देखो ये किस फॉर्म में दिख रहा है आपको, x square plus two a b plus b square. तो नाइन नाइन वाई स्क्वायर है, नाइन वाई स्क्वायर, नाइन किसका स्क्वायर होता है, थ्री का, और वाई का स्क्वायर, वाई का क्या हुआ, वाई स्क्वायर का वाई, तो थ्री वाई का होल स्क्वायर लिख सकते हैं इसको स्टूडेंट। तो नाइन वाई स्क्वायर को हम लिखेंगे थ्री वाई का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे ए और बी, ए आपका कितना है एक्स और बी कितना है थ्री वाई, तो ये इस फॉर्म में आ गया कि a square plus two a b plus b square के फॉर्म में आ गया। अब इक्वल ये आइडेंटिटी किसके इक्वल होती है, ए प्लस बी के होल स्क्वायर के इक्वल। तो आपका x square plus two x three y plus three y का होल स्क्वायर, ये किसके इक्वल होगा, आपका ए क्या है एक्स है, तो एक्स प्लस बी किसके इक्वल है थ्री वाई के, एक्स प्लस थ्री वाई का होल स्क्वायर। बस स्टूडेंट इसको यहाँ पे ही आप तक छोड़ देना, इसके आगे आपको कुछ नहीं करना है। ये बहुत ही इजी कंसेप्ट है, आपको बस ये अच्छे से समझ में आ जाएगा। I hope students आपको ये समझ में आ गया होगा। तो हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चंस की ओर। तो देखो जैसे कि आपको दिया है x square minus four x plus four, तो आपका इसका सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है। इसमें देखो क्या अलग है, उसमें क्या था बीच में पॉजिटिव वैल्यू थी, प्लस था, प्लस साइन था, और यहाँ पे कितना है नेगेटिव साइन है। तो आप जो दूसरी टाइप ऑफ आइडेंटिटी थी हमारी थर्ड टाइप ऑफ क्या थी, ए माइनस बी का whole square equal to a square minus two a b plus b square, उससे कंपेरिजन करके हम फैक्टराइजेशन करेंगे। तो स्टूडेंट्स क्या identity, a square minus two a b plus b square, ये कितना होता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर होता है। तो वैसे ही हम एक्स स्क्वायर है उसको लिख सकते हैं x square minus two a कितना होगा, ए बी को छोड़ दीजिए एक बार, फिर भी बी कितना देखो फोर है, बी स्क्वायर फोर है, b square equal to four है, तो बी कितना हो गया आपका अंडर रूट फोर होगा, under four equal to two हो जाएगा। तो इसको लिखेंगे टू का स्क्वायर। अब लिख सकते हैं कि आपका ए कितना है एक्स और बी कितना है टू, तो ये इस फॉर्म में आ गया। तो इसको आप लिख सकते हैं ए माइनस बी, आपका ए क्या है एक्स है, एक्स और बी कितना है टू, तो बी एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर स्टूडेंट्स। इस तरह से आप इजीली इनको फैक्टराइज कर सकते हैं। I hope students आपको ये कंसेप्ट समझ में आ गया होगा। तो हम आगे बढ़ते हैं और थर्ड टाइप के क्वेश्चन की ओर। स्टूडेंट्स ये अभी तो बहुत ही बेसिक क्वेश्चंस आ रहे हैं जो एग्जाम्स में बहुत रेयरली पूछे जाते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप्स में इसको पूछ सकते हैं। फिर हम आगे आगे जैसे जैसे सॉल्व करेंगे वैसे वैसे क्वेश्चंस का लेवल है वो बढ़ता जाएगा।
लेकिन उसके लिए आपके जो कंसेप्ट है, बेसिक जो कंसेप्ट है वो क्लियर होना चाहिए, आपका बेसमेंट क्लियर होना चाहिए, सही होना चाहिए, स्ट्रांग होना चाहिए। तो स्टूडेंट देखिए, आपको दिया x square upon hundred minus y square, तो अब x square upon hundred minus का वाई स्क्वायर। अब देखो students, x square minus upon hundred है तो हम लिख सकते हैं एक्स अपॉन टेन का होल स्क्वायर, क्योंकि एक्स स्क्वायर एक्स हो जाएगा और टेन का स्क्वायर हंड्रेड हो जाएगा, तो इसमें हम इस तरह से लिख सकते हैं। वाई है तो वाई का होल स्क्वायर इसको हम ऐसे लिख सकते हैं। तो ये कौन सी फॉर्म होगी स्टूडेंट्स, अब a square minus b square. तो ये आइडेंटिटी क्या होती है, a plus b equal to होता है ए माइनस बी। तो एक्स अपॉन टेन का स्क्वायर माइनस वाई का स्क्वायर किसके इक्वल हो जाएगा, x upon ten plus y, x upon ten minus y. तो स्टूडेंट्स इस तरह से आप इन अलग अलग इक्वेशंस को फैक्टराइज कर सकते हैं अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट आइडेंटिटीज को यूज करके। बस आपको सिर्फ रिकॉग्नाइज करना है कि उसके पैटर्न को देख के, उसके स्ट्रक्चर को देख के आपको समझ में आ जाना चाहिए कि आपको कौन सी आइडेंटिटी यहाँ पे अप्लाई करनी है, और आपको अप्रोप्रिएट आइडेंटिटी यूज करके उसको फैक्टराइज करना है। प्रोडक्ट दिया तो प्रोडक्ट फाइंड करेंगे और इस तरह से आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स आपको मैं कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस देता हूँ जिसे आप घर पे प्रैक्टिस करना। <clears throat> तो नोट डाउन कीजिए, ठीक है। Four x square upon sixty four minus nine y square. तो स्टूडेंट्स इसको आप <clears throat> identity से फैक्टराइज करना और देता हूं thirty six x square minus forty nine, तो कितना होगा, यहाँ पे आ जाएगा एटी फोर एक्स। तो स्टूडेंट्स इसको आपको फैक्टराइज करना है। तो स्टूडेंट्स ये दोनों क्वेश्चन आप घर पे प्रैक्टिस करना, और अगर इनसे आपको कुछ भी क्वेरीज हो तो आप कमेंट बॉक्स में टाइप करके पूछ सकते हैं। आप हमारे टेलीग्राम पेज पर, चैनल पर भी diameter classes के नेम पे चैनल है, आप सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा। वहां पे भी आप अपने सॉल्यूशंस, डाउट्स, कुछ भी क्वेरीज हो तो आप वहाँ पे हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। आपको एज सुन एज पॉसिबल, जल्द से जल्द आपको आपका सॉल्यूशन प्रोवाइड हो जाएगा, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। <clears throat> और बाकी सब्जेक्ट्स के भी रिलेटेड आपकी कुछ भी क्वेरीज हो तो आप पूछ सकते हैं स्टूडेंट्स। ओके स्टूडेंट्स, आपको अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो please like, comment and share. और अभी तक आपने अगर diameter classes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर ले, ताकि आपको फ्यूचर्स में जो भी नए वीडियोस होंगे, अपलोड होंगे, उनको आपको अवेलेबल हो जाए। Okay students, stay home, stay safe, India fights corona. Thank you for watching.